Welcome to BSc Bihar state exam में आपका स्वागत है। यह वीडियो BSSC inter level का जो वैकेंसी निकला है उसी के लिए आज हम लोग मैथ के इंपॉर्टेंट टॉपिक average का डिस्कशन करने वाले हैं। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं सारे का इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। वीडियो शुरू करने के पहले Channel को Subscribe कर ले, साथ में बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो पहुंच सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। average के जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं, चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। प्रथम 80 प्राकृतिक संख्या का औसत ज्ञात कीजिए, यानी पहले 80 प्राकृतिक संख्या का हमको क्या ज्ञात करना है, average ज्ञात करना है। तो देखिए average कैसे निकालेंगे। अगर हमको रहता कि पहली तीन प्राकृतिक संख्या का average निकालने के लिए कहा जाता तो एक, दो और तीन, ये तीन प्राकृतिक संख्या, इनका डिफरेंस देखिएगा तो कितना डिफरेंस है, एक, इन दोनों का डिफरेंस एक। अगर डिफरेंस सेम हो, डिफरेंस सेम हो तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म को जोड़ के दो से डिवाइड कर देते हैं, यानी तीन और एक कितना हो गया, चार। चार को अगर दो से डिवाइड करेंगे तो average कितना प्राप्त हो जाएगा, दो। कितना, दो। ऐसे ही देखिए अगर इसको फिजिकली देखा जाए तो जैसे तीन दो पाँच, पाँच एक छः, छः को हमको किससे डिवाइड करना था, तीन से। जब डिवाइड करते तो भी average कितना आता, दो ही प्राप्त होता। अब क्या करा है, प्रथम 80 प्राकृतिक संख्या का औसत, तो पहली प्राकृतिक संख्या एक होगा, इसके बाद दो होगा, ऐसे ही जाते जाते कहाँ तक जाना है, 80 तक जाना है। यानी इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, सिंगल वन वन का डिफरेंस है। यानी जब डिफरेंस सेम हो तो first term plus last term divide by क्या करते, टू करते, यानी वन प्लस अस्सी डिवाइड बाई क्या करेंगे, टू करेंगे, यानी अस्सी और एक इक्यासी, इक्यासी को जब दो से डिवाइड करेंगे यह कितना आ जाएगा, चालीस पॉइंट फाइव, यानी फोर्टी पॉइंट फाइव इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी ऑप्शन दो इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। यानी जब डिफरेंस सेम हो तो first term plus last term divide by two करके क्या निकालते हैं, average निकाल सकते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या कर रहा है, इसको देखिए। प्रथम इकतीस प्राकृतिक संख्या के वर्गों का औसत ज्ञात करना है। अब हमको क्या करना है, वर्गों का औसत। अगर तीन प्राकृतिक संख्या के वर्गों का औसत कहा जाता, तीन कहा जाता, तब कैसे निकालते, देखिए एक का स्क्वायर करते, दो का स्क्वायर करते और तीन का स्क्वायर करते, यानी एक का स्क्वायर तो एक हो जाता, दो का स्क्वायर चार हो जाता, तीन का स्क्वायर कितना हो जाता, नौ हो जाता, नौ एक दस, दस चार चौदह, चौदह को हमको क्या करना होता, तीन से डिवाइड करना होता, तब हम इसका average निकाल सकते हैं। लेकिन यह संख्या कितना है, थर्टी वन तक, एक बहुत बड़ी रेंज में। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, इसके लिए हम फार्मूला यूज करेंगे क्या, n plus one, n plus one into two n plus one two n plus one by six, n plus one into two n plus one by six. जैसे देखिए एन की जगह पे हम अगर तीन रखते तो तीन और एक कितना हो जाता, चार हो जाता। मल्टीप्लाई एन की जगह तीन रखेंगे तो तीन दूना छः, छः और एक कितना हो जाता सात, सात बटा हमको कितना करना, छः से डिवाइड करना पड़ता। जब इसको डिवाइड करेंगे, जब इसको सॉल्व करते तो दो से कट जाता, दो दूना चार, दो तिहाई छः, यानी ऊपर कितना आ जाता सात दूना चौदह बटा तीन, यानी यह करेक्ट फॉलो कर रहा है। यानी हमको कौन सा फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, n plus one into two n plus one by six. यानी थर्टी वन प्राकृतिक संख्या का average निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एन की जगह पे थर्टी वन रखेंगे, यानी थर्टी वन प्लस वन कितना हो गया थर्टी टू, मल्टीप्लाई कितना एन प्लस टू एन, यानी थर्टी वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू कितना हो जाएगा sixty two plus one, sixty two plus one divide by कितना करना है सिक्स। जब इसको सॉल्व कीजिएगा ये कितना आ जाएगा thirty two multiply sixty three divide by कितना सिक्स। जब इसको सॉल्व कीजिएगा छः तीन से काट देते तीन दूना छः, तीन दूना छः एक इक्कीस, दो से कट जाएगा बत्तीस, सोलह मरते, सोलह को जब इक्कीस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आपको कितना आ जाएगा, देखिए सोलह एकम सोलह की छः हासिल एक, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस एक तैंतीस, यानी थ्री थ्री सिक्स इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है? यानी प्रथम एन प्राकृतिक संख्या के वर्गों का average कैसे निकालते हैं, तो n plus one into two n plus one by six से। क्लियर है? नेक्स्ट, प्रथम सोलह प्राकृतिक संख्या के घनों का औसत। अब क्या कर रहा है, अभी तक हमने वर्ग पढ़ा, अब क्या कर रहा है घन का। यानी अगर तीन प्राकृतिक संख्या रहता तब देखिए एक दो और तीन, तीन रहता तब कैसे निकालते, एक का क्यूब कर देते, एक का क्यूब एक हो जाता, दो का क्यूब करते तो ये हो जाता आठ, तीन का क्यूब करते तो ये हो जाता सत्ताईस, यानी तो सत्ताईस और एक हो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, तीस और तीस छः छत्तीस, यानी कितना हो जाता थर्टी, थर्टी सिक्स हो जाता, यानी थर्टी सिक्स इसको ऐड करते तो थर्टी सिक्स आ जाता। थर्टी सिक्स को हमको क्या करना होता, तीन से डिवाइड करना पड़ता, तो जब इसको काटते तो ये कितना आ जाता, बारह आ जाता। लेकिन कब यह तीन संख्या रहता तब, जबकि यहाँ सोलह प्राकृतिक संख्या एक बड़े से टर्म है, यानी टर्मोलॉजी जब बड़ा हो ऐसे फॉर्म को सॉल्व करने के लिए एक फार्मूला यूज करते, उस फार्मूला का नाम क्या है आप याद कर सकते हैं, n n into n into n plus one by two का whole square, n into n plus one by two का होल स्क्वायर। जैसे देखिए एन की जगह पे हम क्या पुट करेंगे, इसको सॉल्व करें, यानी तीन को पुट करेंगे, तीन मल्टीप्लाई तीन और एक कितना हो गया चार, चार का आधा कर दीजिए और उसका क्या करना है हमको स्क्वायर करना है।
ठीक, तो ये देखिए तीन मल्टीप्लाई दो से चार कट जाएगा, दो मरते, और दो का स्क्वायर दो, यानी दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, यानी कितना आ रहा है चार ते बारह, यानी ये फॉलो कर रहा है। यानी हमको कौन सा फॉर्मूला याद करना होगा, n into n plus one by two का होल स्क्वायर। क्लियर है। अब क्या कर रहा है, सोलह प्राकृतिक संख्या की घनों का औसत ज्ञात करना है, तो सोलह है तो n की जगह पे हम क्या रखेंगे, सिक्सटीन रखेंगे, इंटू सोलह एक कितना हो गया सत्रह, सत्रह बटा दो। अब इसका क्या करेंगे, स्क्वायर निकाल देंगे। क्लियर है, यानी जब सोलह को सोलह लिखेंगे मल्टीप्लाई सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ नवासी, टू एट नाइन, और दो का स्क्वायर कितना होगा चार, चार से सोलह कट जाएगा, कितना मरते चार मरते, चार से दो सौ नवासी में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यह कितना होगा नौ चक छत्तीस के छः हासिल तीन, आठ चक बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस के पाँच हासिल तीन। ठीक, अब देखिए चार दूना आठ, आठ आठ तीन कितना हो गया ग्यारह, यानी ग्यारह सौ छप्पन इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ग्यारह सौ छप्पन, यानी ऑप्शन सी, ऑप्शन डी। यानी हमको घनों का जब औसत निकालना हो तो कैसे फॉर्मूला याद करेंगे, n into n plus one by two का whole square, n into n plus one by two का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला हमको याद रखना होगा। क्लियर है। नेक्स्ट, अब देखिए दिया गया यह क्या है, यह वर्गों का योग दिया गया और उसका औसत प्राकृतिक संख्या एक से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ तक दस तक जा रहा है। प्राकृतिक संख्या के वर्गों का औसत कैसे निकालते हैं, अभी हम लोग फॉर्मूला सीखे थे n plus one into two n plus one, two n plus one by क्या था six, n plus one into two n plus one by six. अब n की जगह पे यहाँ कितना है दस, दस प्राकृतिक संख्या, दस और एक कितना हो गया ग्यारह हो गया, ग्यारह मल्टीप्लाई दस दूना बीस, बीस और एक कितना हो गया इक्कीस, इक्कीस बटा छः। जब इसको काटिएगा तीन से काट दीजिएगा, तीन दूना छः, तीन सत इक्कीस, सात, यानी सतहत्तर बटा दो, सतहत्तर बटा दो को जब सॉल्व कीजिएगा ये कितना आ जाएगा द्वितीय छः तीन एक बजेगा, आठ दूना सोलह, सोलह एक सत्रह दो पच्चीस दस, यानी थर्टी एट पॉइंट फाइव इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन फाइव इसका इनमें से कोई नहीं, यानी थर्टी एट पॉइंट फाइव इसका करेक्ट average हो जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या कर रहा है, सौ तक के सभी विषम संख्या का औसत, यानी औसत भी निकालना है वैसे जो सभी विषम संख्या कहाँ तक सौ तक के। देखिए पहली विषम संख्या क्या होता है एक, इसके बाद का विषम संख्या तीन, इसके बाद का विषम संख्या पांच, ऐसी जाते जाते कहाँ तक सौ तक, यानी सौ तो सम संख्या है, इसके पहले वाले विषम संख्या कितना होगा नाइन्टी नाइन। अब देखिए इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है दो, इसके बीच का डिफरेंस कितना है दो, यानी सम संख्या हो या विषम संख्या उनके बीच का डिफरेंस सेम होगा। जब सेम होगा तो डिफरेंस सेम होने पे पहली term plus last term divide by क्या करते हैं टू करते हैं, यानी average निकालने के लिए first plus last divide by two.
फर्स्ट और लास्ट को जोड़ के दो से डिवाइड कर देंगे तो average निकल जाएगा। निन्यानवे एक कितना हो गया सौ, सौ को जब दो से डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा पचास, यानी करेक्ट average ऑप्शन तीन इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन थ्री। क्लियर है। नेक्स्ट, प्रथम इक्यावन प्राकृतिक सम संख्या का औसत। अब क्या कर रहा है, इक्यावन प्राकृतिक सम संख्या का औसत, यानी पहली सम संख्या एक होगा, अगली सम संख्या कितना होगा, ये पहली सम संख्या क्या होगा दो होगा, अगली सम संख्या चार, इसके बाद कितना होगा छह, इसके बाद कितना होगा आठ। लेकिन इक्यावन प्राकृतिक सम संख्या या पहली सम संख्या, या पहली सम संख्या निकाले कैसे, एक गुने दो, पहली सम संख्या पहला नंबर में दो से मल्टीप्लाई की, दूसरा सम संख्या निकालने के लिए दूसरा नंबर में हमने क्या किया दो से मल्टीप्लाई किया, तीसरा सम संख्या निकालने के लिए तीसरे नंबर में हमने दो से मल्टीप्लाई किया, चौथा निकालने के लिए चौथे नंबर में हमने दो से मल्टीप्लाई किया। इसी प्रकार इक्यावन नंबर का सम संख्या निकालने के लिए इक्यावन में हमको क्या करना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब दो से मल्टीप्लाई करेंगे दो पाँच दूना दस, या इक्यावनवा सम संख्या कितना होगा एक सौ दो, पहली सम संख्या कितना होगा दो। जब सम संख्या है तो डिफरेंस सेम होगा, डिफरेंस सेम होगा तो average कैसे निकालेंगे, first term plus last term divide by two, यानी two plus one hundred two divide by two. जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा एक सौ चार, एक सौ चार को जब दो से डिवाइड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा दो पच्चीस दस, दो दूना चार, यानी फिफ्टी टू इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा? फिफ्टी टू, यानी ऑप्शन ई, यानी इनमें से कोई नहीं। क्लियर है। नेक्स्ट, पचहत्तर तक के प्राकृतिक सम संख्या का औसत। अब क्या कर रहा है, पचहत्तर तक प्राकृतिक सम संख्या का औसत, यानी पहली सम संख्या क्या होगा दो, अगली सम संख्या चार, इसके बाद छह, इसके बाद आठ, ऐसी जाते जाते कहाँ तक पचहत्तर तक। पचहत्तर क्या यह विषम संख्या है, तो यानी इसके पहले सम संख्या क्या होगा चौहत्तर। अभी पढ़े सम संख्या का डिफरेंस सेम होगा, हमेशा हर स्थिति में डिफरेंस सेम होगा। जब डिफरेंस सेम होगा तो first term plus last term divide by क्या करेंगे टू करेंगे, यानी two plus seventy four divide by क्या करेंगे टू, average निकल जाएगा, यानी दो प्लस चौहत्तर कितना हो जाएगा छिहत्तर, छिहत्तर को जब दो से डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा तीन दूना छः, आठ दूना सोलह, यानी थर्टी एट इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन सी यानी थ्री इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, साठ के सभी गुणकों का औसत ज्ञात करना है। अब देखिए साठ के सभी गुणक यानी साठ कौन कौन संख्या से कट रहा है उनका average ज्ञात करना है। साठ के सभी गुणक कैसे ज्ञात कीजिएगा, देखिए साठ है, साठ किससे कट सकता है, पहली बात एक से कट जाएगा, दो से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, चार से भी कट जाएगा, चार से भी साठ कट जाएगा, फिर पाँच से काट दिया तो भी साठ कट जाएगा, छः से कटेगा, सात से नहीं कटेगा, आठ से नहीं कटेगा, नौ से नहीं कटेगा, दस से साठ कट जाएगा, फिर ग्यारह से नहीं कटेगा, बारह पच्चीस साठ बारह से कट जाएगा, तेरह से नहीं कटेगा, चौदह से नहीं कटेगा, पंद्रह छक्का साठ पंद्रह से कट जाएगा, सोलह नहीं होगा, सत्रह नहीं, अठारह उन्नीस बीस या साठ बीस से कट जाएगा, इक्कीस नहीं हो सकता है, बीस के बाद आप सीधे सीधे चले जाइए कितना में, साठ से कट जाएगा, तीस दूना साठ और एक हो जाएगा साठ, यानी ये सारे क्या है साठ के गुणक हो गए। अब इनका average ज्ञात करना था, average ज्ञात कैसे करेंगे, नंबर ऑफ टर्म को ऐड कर दीजिए, यानी one plus two plus three plus four plus five plus six plus ten plus twelve plus fifteen plus twenty plus thirty plus sixty. जब इसको ऐड करेंगे तो ये टोटल नंबर ऑफ टर्म कितना आ गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह से हमको डिवाइड कर देना, नंबर ऑफ टर्म से डिवाइड कर देंगे। जब ऊपर वाले को ऐड करेंगे तो टोटल ऐड हो गया आपको आ जाएगा कितना 168, कितना एक सौ अड़सठ आ जाएगा। एक सौ अड़सठ को जब बारह से डिवाइड कीजिएगा तो ये कितना मरते कट जाएगा, बारह एकम बारह, पाँच बारह छः अड़तालीस, फोर्टी एट, यानी फोर्टीन इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, चौदह। नेक्स्ट है सात के प्रथम पांच गुणजों का औसत ज्ञात करना है। सात के प्रथम पांच गुणज, यानी सात का पहला गुणज तो सात ही होगा, इसके बाद दूसरा गुणज का बात किया जाए तो सात दूना चौदह, तीसरा सात या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, यानी first term plus last term divide by two कर देंगे average निकालें, क्योंकि इनका डिफरेंस हमेशा क्या होगा, हर स्थिति में डिफरेंस क्या होगा, सेम होगा। डिफरेंस जब सेम होने पे first term plus last term divide by two, seven plus thirty five divide by two कर देंगे, सेवन को थर्टी फाइव में ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी टू, फोर्टी टू को टू से डिवाइड करेंगे ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार यानी ट्वेंटी वन, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी यानी ट्वेंटी वन इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट, पहली पांच अभाज्य संख्या का औसत ज्ञात करना। अभाज्य संख्या क्या होता है, वैसी संख्या जिसका फैक्टर नहीं किया जा सकती। अभाज्य संख्या पहली पांच अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या दो से स्टार्ट होता है, छोटी सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार नहीं होगा, पांच अभाज्य संख्या, छः नहीं है, सात एक अभाज्य संख्या, सात के बाद आठ नहीं है, नौ नहीं है, दस नहीं, ग्यारह, यानी पहली पांच अभाज्य संख्या निकल गया। अब इसका average निकालना है, सबको जोड़ दीजिए, दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात plus eleven divide by number of term, कितना फाइव टर्म से डिवाइड करना है तो फाइव से डिवाइड कर दीजिए। जब इसको ऐड कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, दस सात सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, यानी अट्ठाईस, अट्ठाईस डिवाइड बाई फाइव, अट्ठाईस को जब फाइव से डिवाइड कीजिएगा पचास पच्चीस, पाँच तीन आठ, पाँच चौक तीस, यानी चौ, यानी फाइव पॉइंट सिक्स इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या कर रहा है, दिया गया फ्रैक्शन में और इसका average ज्ञात करना है। तो नंबर ऑफ टर्म कितना है, एक दो तीन चार, यानी चार से हमको दी गई सम को इसको ऐड करके चार से डिवाइड करना है। सबसे पहले इसको ऐड कैसे करेंगे ये इंपॉर्टेंट है। तो देखिए ऐड कैसे करते हैं, पहले पूर्णांक के पहले वाले जो संख्या उसको पहले लिख दीजिए। जैसे दो है, पाँच है, चार है, आठ है, तो दो प्लस पाँच प्लस चार प्लस आठ, इसको ऐड एक साथ कर लीजिए, प्लस अब देखिए जो फ्रैक्शन में उसको एक बार ऐड कर लीजिए, यानी three by four plus one by three plus one by six plus one by two, इसको एक बार ऐड कर लीजिए। ठीक, जब इसको ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ, नौ एक दस, दस पाँच चार नौ, नौ एक दस, दस एक ग्यारह, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस प्लस जब इसको ऐड कीजिएगा तो ये आप कितना एलसीएम ले सकते हैं, बारह एलसीएम ले लीजिए, चार तीन बारह, तीन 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 नौ प्लस तीन चक्का बारह, ठीक है, छः दूना बारह और दो से कट जाएगा कितना मरते, छः मरते, यानी छः चार दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस उन्नीस एक बीस एक इक्कीस, यानी उन्नीस पर प्लस इक्कीस बटा बारह, इक्कीस बटा बारह को आप लिख सकते हैं, तीन से काट दीजिए, तीन चक्का बारह, तीन सत इक्कीस, यानी सेवन बाई फोर, यानी उन्नीस प्लस सेवन बाई फोर को लिख सकते हैं एक पूर्णांक तीन बटा चार, उन्नीस और एक कितना हो गया बीस, यानी बीस पूर्णांक तीन बटा चार, इसका क्या आ गया, सम आ गया। अब हमको क्या करना है, average निकालना है। तो average को कैसे निकालते हैं, सम को नंबर ऑफ टर्म से डिवाइड कर देते हैं, यानी बीस पूर्णांक तीन बटा चार को हमको क्या करना होगा, चार से डिवाइड कर देंगे। चार से जब डिवाइड करेंगे तो देखिए कैसे होगा, चार से बीस कट जाएगा, कितना मरते, पाँच मरते, प्लस थ्री बाई फोर को अगर हम फोर से डिवाइड कर रहे हैं तो ये कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी इसको हम लिख सकते हैं पाँच पूर्णांक तीन बटा सोलह, कितना पाँच पूर्णांक तीन बटा सोलह, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन दो इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट दी गई टर्मोलॉजी को ऐड करके उसका average ज्ञात करना है, यानी जो भी दिया गया इसको कुछ नहीं करना है, इसको एक साथ लिख के ऐड कर दीजिए और उसको नंबर ऑफ टर्म से आप डिवाइड कर दीजिए, यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी दी गई टर्म को हमको कितना डिवाइड करना होगा, दस से डिवाइड कर देना होगा। कितना, दस से अगर हम डिवाइड कर देंगे तो इसका करेक्ट average प्राप्त हो जाएगा। अब देखिए इसको average ज्ञात करने के लिए इसको ऐड करना पड़ेगा, यानी nine point seven, nine point seven plus ten point two plus eight point five plus Twelve point four plus eight point one plus three point three plus five point eight plus six point five plus seven point six plus कितना इलेवन पॉइंट नाइन, जितना आएगा उसको हमको नंबर ऑफ टर्म यानी दस से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो गया, average प्राप्त हो जाएगा। क्लियर है, average प्राप्त हो जाएगा। जब इसको ऐड कीजिएगा, टोटल को जब ऐड कीजिएगा तो ये आपको आ जाएगा कितना, 84 आ जाएगा। 84, 84 को हमको क्या करना है, 10 से डिवाइड करना है। 84 को जब हम 10 से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 8.4, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा कितना, 8.4, यानी ऑप्शन एक इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, अब देखिए, अब इंपॉर्टेंट लैंग्वेज के प्रश्न आ रहे, इस पे आपको थोड़ी सी अच्छे से पकड़ बनाना। देखिए, नौ मित्र किसी होटल में भोजन के लिए गए, यानी नौ गो मित्र है किसी होटल में भोजन के लिए गए। यदि आठ में से प्रत्येक ने तीस तीस रुपए का अदा किया, किंतु नौवे ने प्रत्येक के औसत से बीस रुपये अधिक अदा किए, तो बिल कुल कितना का बना। कहने का मतलब टोटल average से नौवा व्यक्ति क्या किया, बीस रुपया अधिक अदा, यानी मान लीजिए मान लीजिए कि average टोटल नौ व्यक्ति का average अगर एक्स है, average अगर एक्स था, ठीक है, नौ व्यक्ति का average एक्स था, तो टोटल पैसा कितना जमा होता, नाइन एक्स रुपया उसको देना होता, नाइन एक्स रुपया हमको देना होता, ठीक है। अब क्या, किसी होटल में भोजन के लिए गए, आठ में से प्रत्येक ने तीस तीस रुपया का अदा किया, यानी आठ व्यक्ति था जो प्रत्येक ने तीस तीस रुपया दिया, तो कितना दिया, आठ तीस चौबीस, दो सौ चालीस रुपया दे दिया, ठीक है, कितना, दो सौ चालीस रुपया आठ व्यक्ति ने उसको दे दिया। तो नौवां व्यक्ति क्या करता है, नौवें व्यक्ति ने प्रत्येक के औसत, यानी प्रत्येक का average हमने एक्स माना, प्रत्येक के औसत से बीस रुपया अधिक अदा किया, यानी नौवां व्यक्ति कितना अदा किया, नौवां व्यक्ति कितना अदा किया, प्रत्येक का average है एक्स, एक्स से कितना बीस रुपया ज्यादा नौवां व्यक्ति ने अदा किया, ठीक है। ये हम टोटल नौ व्यक्ति का सम निकालिए, इसमें से अगर आठ व्यक्ति का पैसा को घटा दे तो हमको कितना पता चल जाएगा, नौवां व्यक्ति का पैसा पता चल जाएगा, ये आ जाएगा नौवां व्यक्ति का पैसा। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये देखिए नाइन एक्स माइनस, ये प्लस में तो इधर आ जाएगा माइनस में एक्स, ये 240 माइनस में तो इधर प्लस में आ जाएगा 260, यानी आठ एक्स बराबर कितना हो गया 260। चार से काट दे दो, चार दूना आठ, दो से काट दो चौका आठ, दो एकम दो, दो ते छः तीस, फिर दो से काट दिए दो दूना चार, दो दो छः दूना बारह, दो पचे दस, यानी पैंसठ, यानी एक्स बराबर कितना हो गया sixty five by two, x बराबर सिक्सटी फाइव बाई टू आ गया। अब क्या कर रहा है, यदि तो बिल का कुल धनराशि कितना है, टोटल कितना है, एक्स, यानी average एक्स आ गया। average हम कितना नौ व्यक्ति में बांटे थे, यानी टोटल धनराशि कितना था, नाइन एक्स था। टोटल पैसा कितना चुकाना पड़ा, नाइन एक्स चुकाना पड़ा, यानी प्रत्येक यानी पैंसठ divide by two multiply nine कर देंगे तो इसका टोटल सम निकल जाएगा। यानी टोटल सम निकालने के लिए नौ पचे पैंतालीस के पाँच हासिल चार, नौ चक छत्तीस, छत्तीस और चार चालीस, चालीस डिवाइड बाई टू, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, बीस दूना चालीस, दो दूना चार, यानी दो सौ पाँच पॉइंट दो सौ दो पॉइंट पाँच इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी ऑप्शन एक मिनट दो सौ बानवे, एक मिनट कहाँ गड़बड़ गड़बड़ हुआ इसको देख लेते एक बार, एक बार और देखिए, कोई दिक्कत नहीं। क्या करा है क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या कर रहा है, क्वेश्चन कर रहा है कि नौ मित्र का average दिया गया है। एक मिनट, एक मिनट, हाँ क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़िए, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। कह रहा है कि नौ मित्र ने किसी होटल में भोजन के लिए गया, ठीक है, नौ मित्र है जिसमें से किसी ने भोजन के लिए गया, उसमें क्या कर रहा है कि प्रत्येक यदि आठ में से प्रत्येक ने तीस तीस रुपये, यानी आठ व्यक्ति था ने कितना दिया, क्या दिया, यानी मान लीजिए भोजन के लिए होटल में गया, आठ में से प्रत्येक ने तीस तीस रुपया दे दिया, जब प्रत्येक ने तीस तीस रुपया दिया तो आठ व्यक्ति ने कितना रुपया दिया, आठ तीस चौबीस, दो सौ चालीस रुपया तो दे दिया, आठ तीस चौबीस, दो सौ चालीस रुपया तो उसने आठों व्यक्ति ने दे दिया। आगे क्या कर रहा है, किंतु नौवे ने, नौवा व्यक्ति ने प्रत्येक के औसत से बीस रुपया अधिक अदा किया, यानी नौवा व्यक्ति यानी टोटल यानी नौ व्यक्ति का average मान लीजिए, average हमने अगर एक्स मान ली, नौवा व्यक्ति ने क्या किया कि average से यानी average से बीस रुपया ज्यादा दिया नौवा व्यक्ति ने। ये कौन सा व्यक्ति, नौवा व्यक्ति आ गया। नौवा व्यक्ति ने क्या किया, average से बीस रुपया ज्यादा दिया। यह जो नौवा व्यक्ति था, यह टोटल यानी एक्स के हिसाब से नौ व्यक्ति का सम प्राप्त हो गया नाइन एक्स, यानी एक्स average के हिसाब से नौ से मल्टीप्लाई किए नाइन एक्स average आ गया, यानी टोटल आ गया दो सौ चालीस प्लस बीस यानी दो सौ साठ प्लस एक्स बराबर कितना हो गया नाइन एक्स, यानी दो सौ साठ को जब इधर एक्स आ जाएगा यानी एट एक्स, दो सौ साठ को जब एट से डिवाइड करेंगे तो आपको आ जाएगा दो सौ साठ बटा आठ, ये आ गया एक्स का वैल्यू। अब हमको क्या करा, कुल धनराशि कितना था, तो टोटल धनराशि नाइन एक्स था, क्योंकि नौ व्यक्ति का average हमने एक्स माना तो टोटल धनराशि कितना नाइन एक्स हो गया, यानी एक्स का वैल्यू इतना आ गया, तो नाइन एक्स का वैल्यू हमको पूछ रहा है तो नाइन एक्स निकाल देंगे, यानी दो सौ साठ divide by eight multiply nine, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आपको आ जाएगा कितना, दो सौ बानवे पॉइंट फाइव आ जाएगा, दो सौ बानवे पॉइंट फाइव आ जाएगा। क्लियर? जब इसको सॉल्व किए चार से काट दीजिए, चार दो से काट दीजिए, ये दो सौ साठ आठ से डायरेक्ट कर जाएगा आपको उतना थर्टी टू पॉइंट फाइव मारते थर्टी टू पॉइंट फाइव। जब इसको नौ से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा दो सौ बानवे पॉइंट फाइव। क्लियर है? नेक्स्ट, यदि A B C D E तथा एफ छह क्रमागत विषम संख्या हो तो उनका औसत क्या होगा? देखिए ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और एफ है, यानी क्या करा है, छह क्रमागत विषम संख्या। विषम संख्या क्या होता है, वैसी संख्या यानी एक होगा पहली विषम संख्या, दूसरा बात किया जाए तो तीन हो सकता है, फिर हो जाएगा पाँच, छः नहीं सात, सात के बाद आठ नहीं नौ, नौ के बाद दस नहीं ग्यारह विषम संख्या हो गया। अब क्या करा है, उनका औसत क्या होगा, तो विषम संख्या जिसका डिफरेंस सेम हो, यानी first term plus last term divide by two, यानी एक प्लस ग्यारह कितना हो जाएगा, एक प्लस ग्यारह डिवाइड बाई टू यानी बारह, बारह को जब दो से डिवाइड किए ये कितना आ गया छः, यानी विषम संख्या कितना होगा छः होगा। यानी छः निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, देखिए कोई भी संख्या का वैल्यू अगर छः आ जाए तो वो हो जाएगा, जैसे एक ही जगह पे वन रखते ये हो जाएगा कितना पाँच एक छः, छः बटा दो कितना हो गया तीन आ रहा है, यानी ये तो ऑप्शन नहीं होगा। ऑप्शन इसमें एक ही जगह पे वन पुट करते तो छः एक सात सेवन बाई टू आ रहा है, यह भी average नहीं दे रहा। इसके एक ही जगह पे वन रखते वन प्लस फाइव कितना हो रहा है सिक्स, यानी average हमको ये करेक्ट आंसर दे रहा है। कौन सा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। क्लियर है? यानी क्या करना है, सबसे पहले average जो दिया गया उसकी जगह पे हम अपने मन से जो बेसिक यूनिट होता है विषम संख्या को वो पुट कर देंगे और उसके बाद average निकाल के इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट, नौ बच्चों की एक समूह की औसत आयु दस वर्ष है। इनमें से दो बच्चे जिनकी आयु नौ वर्ष और ग्यारह वर्ष है चले जाते हैं। दो वर्ष के बाद शेष बच्चे की औसत आयु क्या होगा? देखिए नौ बच्चे की औसत, समूह का औसत average दिया गया है कितना, दस वर्ष। क्लियर है? और उसमें से क्या कर रहा है, वो बच्चा है जिसका एज कितना है नौ वर्ष या ग्यारह वर्ष, वो चला गया, यानी नौ और ग्यारह का चला जाने का मतलब कितना हो गया, इसको आप आसान भाषा में समझिए, नौ और ग्यारह चला गया, कहने का मतलब टोटल नौ बच्चे का average दिया गया था कितना, दस, दस वर्ष, यानी सम दिया गया, average दिया गया है, average दिया गया था दस, तो सम निकाल सकते हैं नौ दही नब्बे, यानी सम कितना है नब्बे वर्ष, नाइन्टी ईयर इसका सम हो जाता। क्लियर है? अब क्या कर रहा है, दो बच्चे जिनकी आयु नौ वर्ष है, दो बच्चा का बात किया जाए, दो चाइल्ड का जिसकी आयु नौ वर्ष है और ग्यारह वर्ष है, दोनों चला गया, तो नौ और ग्यारह चला गया, यानी कहने का मतलब बीस वर्ष का आयु वाला चला गया, तो बचा कितना, नौ में से दो चला गया तो बचा कितना सात वर्ष, सात बच्चा, यानी सात बच्चा और सम कितना पता चल रहा है, नब्बे में से बीस चला गया तो इधर बच रहा है सत्तर, यानी सात बच्चे का सम कितना हो गया सत्तर।
अब क्या पूछ रहा है, तो दो वर्ष के बाद उनके औसत आयु क्या होगा। अब देखिए सात बच्चे का सम दिया गया सत्तर, तो average निकाल सकते हैं, average हम लोग निकाल सकते हैं। क्या करेंगे, सत्तर को हमको क्या करना है, सात से डिवाइड कर देंगे, सात दाई सत्तर यानी दस इसका average आ गया। कितना, दस इसका average आ गया। अब क्या कर रहा है, दो वर्ष के बाद शेष बच्चों की औसत आयु क्या होगा। दो वर्ष के बाद average में क्या होगा, दो दो की वृद्धि हो जाएगी, हर व्यक्ति में दो की वृद्धि होगा, यानी दो वर्ष के बाद average में भी क्या होगा, दो की वृद्धि हो जाएगी, यानी दस प्लस दो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यानी करेक्ट प्रेजेंट average दो वर्ष के बाद कितना हो जाएगा, बारह वर्ष। यानी इनमें से कोई नहीं, यानी ऑप्शन ई इसका करेक्ट जवाब होगा। क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, दो वर्ष के बाद शेष बच्चे की औसत आयु क्या, शेष बच्चा कितना रह गया, सात बच्चा हो गया, सात बच्चे का average था दस, दो वर्ष के बाद यानी सब में दो दो वर्ष की वृद्धि हो रहा है, यानी average में भी दो वर्ष की वृद्धि हो जाएगी। क्लियर है। नेक्स्ट, सोलह परीक्षार्थियों का औसत अंक साठ पाया गया, ठीक है, सोलह को व्यक्ति स्टूडेंट था, उसका average हमको कितना आया, साठ आया, कोई बात नहीं है। बाद में पता चला कि एक परीक्षार्थी का अंक सतासी के बदले पचपन, उसको लिखना था सतासी, एट्टी सेवन, लेकिन लिख दिया कितना, फिफ्टी फाइव, ठीक है। दूसरे परीक्षार्थी का अंक तैतालीस लिखना था, फोर्टी थ्री लिखना था, जबकि उसने लिख कितना दिया, फिफ्टी नाइन लिख दिया गया, यानी कितना में डिफरेंस कितना आ गया, गलती से ये एंट्री हो गया, एंट्री हो गया, ठीक है। देखिए सात तीन दस के शून्य हासिल एक, आठ दो दस दो बारह एक तेरह, एक सौ तीस तो उसको लिखना था, लेकिन जब डिफरेंस आने के कारण नौ पाँच चौदह के चार हासिल एक, पाँच चार नौ, पाँच पाँच दस एक ग्यारह, यानी एक सौ चौदह लिख दिया, यानी average में क्या हो गया, कमी आ गया, यानी average बढ़ना चाहिए, तो कितना बढ़ना चाहिए, यानी एक सौ तीस से एक सौ चौदह कितना का डिफरेंस है, छः, यानी सोलह का डिफरेंस है, यानी सोलह का डिफरेंस हो गया, यानी हर व्यक्ति के average में डिवाइड कर देंगे, यानी average कितना, सोलह व्यक्ति का average निकालना, यानी average में एक की वृद्धि हो जाएगी, कितना का average में एक की वृद्धि करना पड़ेगा, यानी पहले average साठ था तो नया average कितना हो जाएगा, सिक्सटी वन, इसका करेक्ट जवाब होगा, कौन सा, सिक्सटी वन। क्लियर है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न क्या कर रहा है, एक परीक्षा में परीक्षार्थियों के औसत अंक सत्तर पाया गया, कंप्यूटर के त्रुटि के कारण पचास परीक्षार्थियों का अंक नब्बे से पचास आ गया, जिससे औसत घटकर साठ हो गया। परीक्षा में बैठने वाले कुल विद्यार्थियों की परीक्षार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है, एक परीक्षा में परीक्षार्थियों के औसत अंक सत्तर पाया गया, यानी average कह रहा है कि सत्तर उसका आना था, ठीक है, लेकिन क्या हुआ कि त्रुटि के कारण, कंप्यूटर में त्रुटि के कारण पचास परीक्षार्थी का औसत अंक जो नब्बे से पचास आ गया, यानी आना चाहिए नब्बे, आ कितना गया पचास, तो इसका average ज्ञात करना।
देखिए क्वेश्चन में क्या करा है, मान लीजिए कि शुरू में जो परीक्षार्थी था, मान लीजिए एक्स विद्यार्थी एग्जाम में अपीयर हुआ, एक्स average लाना था सत्तर, तो उसने टोटल सत्तर के हिसाब से अगर टोटल कितना अंक लाता, यानी सेवेंटी एक्स अंक ला लेता लिया था, कितना सेवेंटी एक्स। लेकिन क्या हुआ, कंप्यूटर में त्रुटि के कारण पचास को विद्यार्थी था, उसमें क्या हुआ, पचास विद्यार्थी के बीच में क्या हुआ, average नब्बे लाना था, कितना उसको नब्बे अंक लाना था, लेकिन त्रुटि के कारण उसने कितना अंकित कर दिया, पचास अंकित कर दिया, यानी कितना का कमी अंकित कर रहा है, चालीस अंक का कमी अंकित कर रहा है। किस में, इस पचास विद्यार्थी में चालीस के अंक का कमी, यानी पचास गुनी चालीस यानी पाँच को बीस, यानी दो हजार की अंतर अंकित हो रहा है। कितना, दो हजार का अंतर अंकित हो रहा है, यानी टोटल सेवेंटी एक्स मार्क आना चाहिए, सत्तर एक्स, लेकिन दो हजार कंप्यूटर में गलती के कारण दो हजार अंक कम आ रहा है, जिस कारण क्या हुआ, जिससे उसके औसत घटकर साठ हो गया। पहले average सत्तर था, अब नया average कितना आ गया, साठ आ रहा है, यानी सिक्सटी एक्स। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से आप एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, साठ एक्स इधर आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा दस एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो हज़ार, दस एक्स बराबर दो हज़ार, यानी एक्स बराबर कितना हो गया दो सौ। यानी पहले शुरू में विद्यार्थियों की संख्या हमने कितना माना था एक्स, यानी विद्यार्थी शुरू में कितना था दो सौ विद्यार्थी था, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन फाइव, इनमें से कोई नहीं होगा। कौन सा, इनमें से कोई नहीं। क्लियर है। नेक्स्ट, एक कक्षा में लड़कों की आयु का औसत लड़कियों की संख्या का दोगुना है। यदि कक्षा में छत्तीस विद्यार्थियों में लड़कों और लड़कियों का अनुपात दिया गया, टोटल छत्तीस एक स्टूडेंट है, जिसमें से लड़का बॉय है, बॉय है और गर्ल है, ठीक है, इनका रेशियो दिया गया, यानी बॉय अगर पाँच है, गर्ल कितना है वन, यानी पाँच एक छः, छः यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया छत्तीस, एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया छः, हमको पाँच यूनिट का वैल्यू निकालना है तो तीस, एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया यहाँ छः, ठीक। आगे क्या कर रहा है, एक कक्षा में लड़कों की आयु का औसत, औसत लड़कियों की संख्या का दुगनी है, यानी बॉय, बॉय का क्या है average दिया गया है, बॉय का average क्या है, average क्या दिया गया बॉय का, लड़कों की आयु का औसत लड़कियों की संख्या का दुगना है, लड़कियों की संख्या कितना है छः, छः का दुगना है, यानी छः का दो गुना कर देंगे तो बॉय का average निकल जाएगा, यानी बारह, यानी बॉय का average कितना है बारह। कक्षा में लड़कों की आयु का योग क्या होगा, कक्षा में लड़का कितना है तीस लड़का है, तो तीस बॉय है, average है बारह, तो सम कितना होगा बारह बारह चौ बारह छत्तीस, यानी तीन सौ साठ, यानी टोटल सम प्राप्त हो जाएगा कितना थ्री सिक्सटी, इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन दो इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट।
पांच सदस्यों की औसत आयु छठे सदस्य की आयु की तीन गुनी है। यदि सभी छह सदस्यों का औसत आयु तीस पूर्णांक दो बटा तीन वर्ष हो तो छठे सदस्य की आयु ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है क्वेश्चन को समझिए। पांच सदस्यों का औसत आयु छठे सदस्य की आयु की तीन गुनी है, छठे सदस्य की आयु का तीन गुना है। अब देखिए इसको थोड़ी सी कंसेप्चुअली समझ लीजिए अच्छे से, ताकि इस प्रश्न में आप कभी भी गलत ना कर सके। क्वेश्चन कह रहा है कि पांच सदस्यों की औसत आयु छठे सदस्य की आयु की तीन गुनी है। मान लीजिए छठा जो सदस्य है, छठा सदस्य, छठा छठा सदस्य की आयु हम लोग मान लेते एक्स वर्ष है, ठीक है। तो पांच सदस्य की औसत आयु छठे सदस्य की आयु की तीन गुनी है, यानी तो पाँच का average हो जाएगा, पाँच का average हम लोग निकाल सकते हैं, average छठे सदस्य की आयु का तीन गुना, इसका तीन गुना यानी थ्री एक्स, थ्री एक्स हो जाएगा, क्या average हो जाएगा। अगर हम सम निकाल सकते हैं, टोटल छह सदस्यों का सम निकाल सकते हैं आसानी से, यानी थ्री एक्स का average है पाँच का, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव मल्टीप्लाई थ्री एक्स, ये हो जाएगा कितना, पाँच व्यक्ति का सम और एक छठा व्यक्ति एक्स है, ये इसका सम हो गया, यानी टोटल छह व्यक्ति का सम। यह जो दिया गया है छह सदस्य के औसत आयु इतना दिया गया है, यानी छह सदस्य का average दिया गया, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो सब निकल जाएगा, यानी तीस पूर्णांक दो बटा तीन से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे सम निकल जाएगा। जब इसको सॉल्व पाँच पंद्रह एक सोलह एक्स बराबर कितना हो जाएगा, जब इसको छः अठारह यानी एक सौ अस्सी प्लस तीन दूना छः दो दूना चार यानी एक सौ अस्सी प्लस चार यानी एक सौ चौरासी, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा एक सौ चौरासी बटा सोलह। जब इसको सोलह एक मत छः दो आठ दो सोलह दूना बत्तीस यानी सोलह आ जाएगा, ये इलेवन पॉइंट फाइव आ जाएगा। कितना इलेवन पॉइंट फाइव, यानी एक्स बराबर कितना आ गया इलेवन, यानी छठे सदस्य की आयु हमने कितना माना था, एक्स माना था, और एक्स का वैल्यू हमको कितना आ गया इलेवन पॉइंट फाइव वर्ष, यानी ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, एक क्रिकेट खिलाड़ी के 50 पालियों में बल्लेबाज का औसत रन 40 है, यानी क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक क्रिकेट खिलाड़ी की 50 पालियों की बल्लेबाज का औसत रन 40 है, यानी जब 50 मैच खेला और प्रत्येक बार 40-40 रन बना रहा है तो टोटल कितना बनाया, पाँच बीस, यानी 2000 रन तो उसने बना लिया। लेकिन आगे क्या कर रहा है, उसका उच्चतम स्कोर न्यूनतम स्कोर से एक सौ रन अधिक है। यदि इन दो पालियों को छोड़ दिया जाए, यानी हाईएस्ट वाला और लोएस्ट वाला पाली को छोड़ दिया जाए, शेष 48 पालियों का औसत 38 रन है, यानी टोटल 48 पारी और खेला, उसमें 38 रन के हिसाब से टोटल कितना रन मारा, यानी 48 मल्टीप्लाई 38 कीजिएगा, ये आपको आ जाएगा कितना, 1824 आ जाएगा, यानी 1824 रन मारा। यानी जब दोनों का डिफरेंस निकालिएगा तो ये आ जाएगा एक सौ छिहत्तर। यह जो एक सौ छिहत्तर रन आया, यह कितना पाली का आया, दो पाली का, बचा हुआ दो पाली, यानी एक में हाईएस्ट स्कोर मारा होगा, एक में लोएस्ट स्कोर मारा होगा, यानी सबसे उच्चतम स्कोर एक्स है तो सबसे न्यूनतम स्कोर वाई होगा। इन दोनों का सम दिया गया एक सौ छिहत्तर, ठीक है। आगे क्या कर रहा है, यदि उनका उच्चतम स्कोर और न्यूनतम स्कोर में एक सौ बहत्तर रन का अंतर है, यानी उच्चतम हाईएस्ट स्कोर अगर एक्स है और उसमें से न्यूनतम स्कोर को घटा दे वाई को, यह हमको कितना आ रहा है, एक सौ बहत्तर आ रहा है, वन सेवेंटी टू। अब हम इनसे x का वैल्यू निकाल सकते हैं, y से y कैंसिल, यानी टू एक्स बराबर कितना हो गया, छः दो आठ, सात दूना चौदह के चार हासिल एक, एक एक दो, दो और एक कितना हो गया तीन, चौंतीस, यानी x बराबर कितना आ गया, ये कट जाएगा एक मतलब सत्रह दूना चौंतीस, चार दूना आठ, यानी x बराबर कितना आ गया वन सेवेंटी फोर। अब पूछ रहा उसका उच्चतम एवं न्यूनतम स्कोर क्या होगा, हाईएस्ट स्कोर कितना आ गया एक सौ चौहत्तर, न्यूनतम स्कोर निकालने के लिए हम कोई एक इक्वेशन में पुट कर सकते हैं, यानी x प्लस वाई बराबर कितना दिया गया एक सौ छिहत्तर दिया गया, यानी x की जगह हम एक सौ चौहत्तर पुट करेंगे तो y की जगह पे कितना दो पुट करना पड़ेगा, तभी तो एक सौ छिहत्तर होगा ना, यानी न्यूनतम स्कोर y कितना आ गया दो, यानी एक सौ चौ कितना आ गया एक सौ चौहत्तर और दो, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, तीन संख्या का औसत दिया गया एक सौ पैंतालीस, सबसे बड़ी संख्या एक सौ अस्सी, शेष दो संख्या का अंतर पंद्रह, तो सबसे छोटी संख्या क्या होगा। देखिए तीन संख्या का औसत दिया गया एक सौ पैंतालीस, तीन नंबर का तीन संख्या का सम अगर हम निकाल सकते हैं, तीन संख्या का सम कितना हो जाएगा एक सौ पैंतालीस मल्टीप्लाई थ्री, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा पाँच छः पंद्रह के पाँच हासिल एक, चार छः बारह, एक तेरह के तीन हासिल एक, तीन एक चार, यानी चार सौ पैंतीस आ जाएगा। उसमें से क्या करा है, सबसे बड़ी संख्या एक सौ अस्सी है, जब एक सौ अस्सी इसमें से घटा लेंगे तो दो गो संख्या बच जाएगा, कौन सा, यानी पाँच आठ क्या नौ दस ग्यारह बारह तेरह, यानी पाँच आठ पाँच तेरह, ये हो गया तीन, तीन में से एक गया दो, यानी दो सौ पचपन हो गया कौन, दो गो संख्या हो गया दो सौ पचपन, शेष दो संख्या का अंतर पंद्रह है, यानी यह जो है दो संख्या का योग प्राप्त हो गया x प्लस वाई, दो गो संख्या x प्लस वाई दो सौ पचपन और x माइनस वाई, उनका अंतर दिया गया है पंद्रह, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है तो छोटी संख्या y होगा, यानी कैसे निकालेंगे, कुछ नहीं करना है, इसको जब सॉल्व कीजिएगा, इसको ऐड कीजिएगा तो ये हो जाएगा टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा पाँच पाँच दस की शून्य हासिल एक, पाँच एक छः, छः एक सात, यानी दो सौ सत्तर। जब एक दो काटिएगा तो ये एक मरते दो छः तीन, दो पचे दस, एक सौ पैंतीस, एक्स का वैल्यू आ गया एक सौ पैंतीस। और वाई का वैल्यू निकालने के लिए कोई एक इक्वेशन में पुट कर देंगे। जब x प्लस वाई बराबर दो सौ पचपन है तो x प्लस वाई बराबर कितना दिया गया दो सौ पचपन, x की जगह पे हम लोग एक सौ पैंतीस पुट करते हैं, y का वैल्यू निकल जाएगा प्लस वाई बराबर दो सौ पचपन। इजी भाषा में समझा रहे इसीलिए हमने इतना डिटेल कर रहे हैं, ठीक है। दो सौ पचपन माइनस वन थर्टी फाइव, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आपको आ जाएगा जीरो दो एक, यानी एक सौ बीस इसका करेक्ट आंसर होगा। सबसे छोटी संख्या कितना होगा एक सौ बीस, यानी ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, बीस विद्यार्थी की उम्र का औसत दिया गया पंद्रह वर्ष, ठीक है। उनके अध्यापक का उम्र उन सभी इक्कीस की उम्र के औसत से तीस वर्ष अधिक है, यानी जब टीचर का शामिल कर लिया, यानी इक्कीस इक्कीस average से क्या, इक्कीस average से क्या है तीस वर्ष अधिक है। क्लियर है। अब देखिए कैसे बीस विद्यार्थी का average हमको दिया गया कितना, मान लीजिए इक्कीस अध्यापक का उम्र है, टोटल इक्कीस स्टूडेंट, इक्कीस व्यक्ति, इसमें टीचर भी आ गया, यानी इक्कीस व्यक्ति का average एक्स है, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, average इक्कीस है तो टोटल कितना हो गया इक्कीस एक्स होगा, टोटल इक्कीस एक्स होगा। आगे क्या करा है, बीस विद्यार्थी की उम्र का औसत दिया गया पंद्रह, यानी बीस विद्यार्थी है उसका average दिया गया पंद्रह, यानी पंद्रह दूना तीस, यानी बीस विद्यार्थी का सम हो गया तीन सौ, ठीक है। प्लस एक टीचर का आयु भी होगा, टीचर का आयु क्या, उनके अध्यापक का उम्र उन सभी इक्कीस, यानी सभी इक्कीस के औसत से तीस अधिक है। इक्कीस का average हमने कितना माना था एक्स, एक्स प्लस तीस, ये कितना टीचर का आयु है, ठीक है। यानी टोटल व्यक्ति कितना हो गया इक्कीस व्यक्ति, इक्कीस व्यक्ति का average कितना दिया गया ट्वेंटी, सम कितना ट्वेंटी वन एक्स। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा तीन सौ तीस बराबर, ये एक्स प्लस में तो उधर माइनस में, यानी बीस एक्स, यानी एक्स जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, यानी एक्स बराबर कितना आ गया thirty three by two, thirty three by two. अब हमसे क्या पूछ रहा है, तो अध्यापक का उम्र क्या है। हमने अध्यापक का उम्र कैसे ज्ञात करना है, अध्यापक का उम्र एक्स प्लस तीस है, कितना है एक्स प्लस तीस, यानी एक्स ये आ गया, यानी अध्यापक का उम्र में यानी थर्टी थ्री में दो से जब डिवाइड करके क्या करना है, उसमें तीस को ऐड करना है, यानी एक्स प्लस तीस है अध्यापक का उम्र, यानी एक्स की जगह पे हम thirty three by two plus तीस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, तीन दूना छः यानी साठ, साठ और तीस नब्बे यानी ninety three by two, ninety three by two को हम लोग लिख सकते हैं कितना, दो चक्का आठ, छः दूना बारह यानी छियालीस पूर्णांक एक बटा दो वर्ष, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। क्लियर है। नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न देख लेते। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक कंपनी प्रथम तीन महीने के दौरान प्रति माह औसतन पैंतीस सौ खिलौने बनाती है। पहले तीन महीना तक प्रति महीना पैंतीस सौ खिलौना बनाता है, यानी तीन महीना में प्रत्येक महीना पैंतीस सौ खिलौना बना रहा है, तो टोटल खिलौना कितना बना रहा है, जीरो जीरो पाँच छः पंद्रह के पाँच हासिल एक, एक तीन छः नौ एक दस, दस सौ पच्चीस, दस पाँच सौ खिलौना बना रहा है प्रत्येक तीन महीना पे, ठीक है। शेष नौ महीने में कंपनी प्रति माह औसतन कितना खिलौना बनाए कि पूरे वर्ष के दौरान प्रति माह चौवालीस सौ खिलौना, टोटल वर्ष यानी वर्ष मतलब बारह महीना में हर महीना कितना होना है, चौवालीस सौ खिलौना उसको बनाना था, चौवालीस सौ खिलौना बनाना था, तो टोटल कितना, जीरो से जीरो पाँच चौबीस बारह, बारह चौक अड़तालीस के आठ हासिल चार, बारह चौक अड़तालीस उनचास पचास इक्यावन बावन, यानी बावन बावन आठ सौ उसको टोटल खिलौना बनाना था, जबकि उसने अभी तक तीन महीना में इतना दस पाँच सौ खिलौना बना लिया, यानी रेस्ट उसके पास कितना बच गया, बच कितना गया, बावन आठ सौ में से हमको क्या करना होगा, दस पाँच सौ घटा लेंगे, बावन आठ सौ में से दस पाँच सौ घटाएंगे, ये आपको कितना आ जाएगा, जीरो जीरो पाँच तीन आठ तीन दो, ये हो जाएगा आपको चार, यानी तैता बयालीस तीन सौ हो जाएगा। अब क्या कर रहा है कि कितना नौ महीना तक, यानी इस, इस जो टोटल अमाउंट प्राप्त हुआ उसको नौ से डिवाइड कर देंगे तो पर महीना का average निकल जाएगा। यानी जब इसको नौ से आप डिवाइड कीजिएगा तो ये आपको आ जाएगा कितना, नौ का अठारह नौ चक छत्तीस, नौ चक छत्तीस लगाएंगे, चार मत छत्तीस, छत्तीस और नौ सौ तिरसठ, नौ सौ तिरसठ यानी सैंतालीस, यानी सैंतालीस सौ इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। कौन सा, सैंतालीस सौ। क्लियर है। नेक्स्ट, सोलह व्यक्ति की औसत मजदूरी एक व्यक्ति एक अन्य व्यक्ति के शामिल करने से एक रुपया घट जाता है, यानी average में एक रुपया की कमी आ जाती है। उस व्यक्ति को सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से मजदूरी दी जाती है। सोलह व्यक्ति की औसत मजदूरी रुपये में क्या थी, देखिए मान लीजिए सोलह व्यक्ति था, उसका average एक्स था, एक्स था तो टोटल कितना प्राप्त होता, सोलह एक्स रुपया उसको होता।
लेकिन एक व्यक्ति सौ रुपये प्रति महीना के हिसाब से लेके आता है, सौ रुपया एक और व्यक्ति आता है, जिससे क्या होता है, व्यक्ति कितना था, सोलह था, अब व्यक्ति कितना हो गया, सत्रह व्यक्ति हो गया। average में क्या हुआ, average पहले एक्स था तो average में एक्स में से एक की कमी हो गया। क्लियर, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो सोलह एक्स प्लस सौ बराबर कितना हो जाएगा, सेवेंटीन एक्स माइनस सेवेंटीन। सोलह एक्स में से सत्रह एक्स में से सोलह एक्स जाएगा तो एक्स आ जाएगा, सौ माइनस सौ प्लस सत्रह एक्स इधर आ जाएगा प्लस में, यानी एक्स बराबर कितना आ जाएगा एक सौ सत्रह। यानी पहले average कितना था, सोलह व्यक्ति की औसत मजदूरी रुपये में क्या थी, एक सौ सत्रह रुपया था। यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। क्लियर है। नेक्स्ट, एक बल्लेबाज ने बीस पालियां खेली और वह हर पहली हर पाली में आउट हो गया। ठीक है, बीस पाली में उसके द्वारा बनाए गए दस रनों में बीसवीं पाली में उसने दस रन ने उसकी औसत रन में एक की कम कर दी। बीसवीं पाली तक उसका औसत रन कितना था, देखिए उन्नीस पाली तक उसने कुछ रन मारा होगा, उन्नीस पाली तक अगर एक्स का average से उसने रन मारा होगा, उन्नीस एक्स रन मारा होगा। ठीक, बीसवीं पारी में उसने क्या किया, दस रन मारा। ठीक है, उससे average में क्या हो गया, average में उसका एक की कमी आ गया, यानी average अगर एक्स था, टोटल पाली हो गया बीस, average पहले एक्स था, एक्स में से एक की कमी आ गया। ठीक है, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो उन्नीस एक्स प्लस दस बराबर कितना हो गया, बीस एक्स माइनस बीस, या बीस प्लस में आ जाएगा तीस, बराबर कितना हो गया एक्स, यानी उन्नीस पाली तक average उसका कितना चल रहा था, तीस का average चल रहा था। अब क्या करा, बीसवीं पाली में average में एक की कमी हो गया, यानी नया average कितना हो गया, एक की कमी, यानी उनतीस का average से करेक्ट आंसर होगा, यानी इनमें से कोई नहीं, यानी फाइव, इनमें से कोई नहीं इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है, यानी बीसवीं पाली के बाद उसका औसत रन कितना हो गया, ट्वेंटी नाइन का। चलिए, thank you for watching this video. ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए अपने channel BSc Bihar state exam को Subscribe करना ना भूलें, साथ में बेल बटन को दबा दें ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। Thank you once again.